Hello Dosto-, cooking food with smita में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम sev tamatar ki sabji बनाएंगे और वो भी बिल्कुल ढाबा स्टाइल। तो कुछ खास बातों का ध्यान रखेंगे जिससे sev tamatar ki sabji बिल्कुल ढाबा जैसी बनकर तैयार हो और इसको हम घर पर ही एकदम परफेक्ट तरीके से बना पाएँ। तो उसके लिए एक कढ़ाई में दो चम्मच घी डालेंगे और अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच भर के तेल डालेंगे। आप चाहें तो केवल इसको तेल में भी बना सकते हैं। आधा चम्मच सरसों के दाने, आधा चम्मच जीरा और थोड़ी सी हींग डालेंगे और एक चम्मच बारीक कद्दूकस किया हुआ अदरक, बारीक कटा हुआ लहसुन और बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दी है। लहसुन मैंने इसमें थोड़ा ज़्यादा ही डाला है। और अब इसमें साथ ही जाएगा बारीक कटा हुआ प्याज। तो ये मैंने दो प्याज लिए हैं जिनको बारीक काट लिया था। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई कर देंगे और ये तब तक भुन रहा है तो हम कुछ मसाले बनाने की तैयारी करते हैं। तो उसके लिए ये मैंने एक कटोरी में थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है और साथ ही डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, दो चम्मच इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इससे सब्जी में रंगत बहुत ही अच्छी आएगी। आप चाहें तो रेगुलर मिर्च भी डाल सकते हैं। और एक चम्मच जीरा पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक हम घोल बनाकर तैयार करेंगे जिससे मसालों में ताजगी आ जाएगी और जब हम मसाले भूनेंगे तो ये बिल्कुल भी जलेंगे नहीं। इतनी देर में प्याज भी अच्छे से भुन चुका है और बस हमें इसका इतना ही कलर रखना है। तो अब जो घुले हुए मसाले रखे हैं वो हम इसमें डाल देंगे और एक से दो मिनट तक इनको पका लेंगे। और ये देखिए एक से दो मिनट में इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है। अब हम ये टमाटर डाल देंगे। तो ये मैंने पांच टमाटर लिए हैं और एकदम लाल लाल टमाटर लिए हैं जिससे इसमें बहुत ही अच्छा कलर आएगा। और साथ ही इसमें डाल देंगे नमक जिससे ये टमाटर बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। और तीन से चार मिनट तक इसको ढककर पकाएंगे। तीन से चार मिनट में देखिए टमाटर कितने अच्छे से पक चुके हैं और एकदम से मैशी मैशी हो चुके हैं। तो ये मैंने दो टमाटर लिए हैं जिनको कद्दूकस कर लिया था जिससे इसमें बहुत ही अच्छा टेक्सचर आएगा। ढाबे वाले भी ऐसा ही करते हैं। और ये देखिए दो से तीन मिनट पकाने के बाद कितनी बढ़िया ग्रेवी बनकर तैयार हो चुकी है। तो इस स्टेज पर डाल देते हैं हम थोड़ा सा ठंडा पानी जिससे सब्जी का टेम्परेचर डाउन हो जाए और गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे। और इसमें डालेंगे दो चम्मच ताज़ा दही जिससे सब्जी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। और इसको बराबर चलाते रहेंगे, गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे जिससे ये फटे ना। और अब हम डाल देंगे इसमें दो ग्लास भर के गर्म पानी।
जिससे इसकी अब कुकिंग प्रोसेस रुके ना। और इसको अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और इसके फ्लेवर को बैलेंस करने के लिए एक चम्मच मैंने इसमें शक्कर डाल दी है। दो से तीन मिनट तक ढककर पकाने के बाद देखिए कितनी बढ़िया ग्रेवी बन चुकी है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, बेसन की सेव। अगर आप चाहें तो इनको मार्केट से भी ला सकते हैं या घर पर भी बना सकते हैं। और साथ ही डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब हमें इसको बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है क्योंकि ये बहुत ही जल्दी इसमें मिक्स हो जाएंगे। और सजाने के लिए ऊपर से डाल देंगे दो कटे हुए टमाटर और कटी हुई हरी मिर्च। और ये देखिए हमारी एकदम से परफेक्ट सब्जी बनकर तैयार है और बहुत ज़्यादा झंझट भी नहीं था, कितने आराम से हमने इसको बना लिया। और ये एकदम से ढाबा स्टाइल सब्जी बनकर तैयार हुई है जो बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो एक बार आप इसको ट्राई करिएगा और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।